हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं सब लोग आप? आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा लेक्चर नंबर एट और लेक्चर नंबर एट के अंदर हम चार्ल्स डार्विन की थ्योरी पढ़ेंगे। इस लेक्चर से पहले हमने डार्विन का इंट्रोडक्शन पढ़ा था कि डार्विन कौन थे, क्या किया इन्होंने, और उसके बाद में डार्विन जब अपनी जर्नी से आए तो जर्नी से आने के बाद में वो कुछ लोगों से मिले, कुछ पेपर्स पढ़े जिनसे उनका थॉट चेंज हुआ और उन्होंने अपने कुछ पॉइंट्स सबके सामने रखे। हावेवर काफी स्ट्रगल करने के बाद में जाकर के डार्विन को अपना वर्क पब्लिश करने को मिला। आज के सेशन में हम ये जानने वाले हैं कि आखिर डार्विन ने अपनी थ्योरी बनाई कैसे, क्या-क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे डार्विन को सफलता मिली। हालांकि डार्विन जब 50 साल के हो गए थे तब जाकर के उनका काम पब्लिश हुआ और उनको अचानक से सेलिब्रिटी बना दिया गया। उससे पहले लोग उन्हें क्रिटिसाइज कर रहे थे। लास्ट लेक्चर के अंदर अगर याद हो आपको तो हमने ये पढ़ा था कि जब डार्विन यंग एज में थे तो वो बाइबल को बहुत मानते थे, जिसके अंदर लिखा था हर स्पीसीज का सेपरेट क्रिएशन है और सबको भगवान ने बनाया है। उसके बाद डार्विन ने ही ये कहा था डिसेंडेंट विथ मॉडिफिकेशन होता है, भगवान ने नहीं बनाया है। ये अगेंस्ट बाइबल गए थे और जिसके कारण बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी और उस कंट्रोवर्सी के कारण वो अपना काम भी पब्लिश नहीं कर पा रहे थे। हालांकि जो उस समय के पढ़े लिखे लोग थे वो तो डार्विन की थ्योरी को खुशी खुशी एक्सेप्ट कर रहे थे, क्योंकि सच बात तो सच ही होती है, उनको तो पता था। लेकिन फिर भी एक सोसाइटी का डर रहता है ना, उसके कारण डार्विन अपना काम पब्लिश नहीं कर पाए थे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अब आज के लेक्चर की, जिसके अंदर हम डार्विनिज्म पढ़ेंगे, किस तरीके से डार्विन की एवोल्यूशनरी थ्योरी डेवलप हुई है। नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी हम आगे के लेक्चर्स के अंदर पढ़ेंगे। फिलहाल के लिए हम डार्विन की जो मेन थ्योरी है कैसे बनाई गई है उसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। Very first of all, last lecture के अंदर हमने ये पढ़ा था कि डार्विन ने ओवर प्रोडक्शन का कॉन्सेप्ट दिया, डार्विन ने वेरिएशन का कॉन्सेप्ट दिया था। डार्विन ने कहा था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस होती है, डार्विन ने कहा था कि ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीसीज होती है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होता है। सारे पॉइंट्स डार्विन के बहुत अच्छे अच्छे थे, पर सारे के सारे point as it is accept ही नहीं किए गए थे। अब क्रिटिसाइज करने के लिए लोगों ने अपने अपने दिमाग लगाने चालू किए, जिसमें कुछ पॉइंट्स बहुत वैलिड हैं, बहुत अच्छे भी हैं, और कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिनके पीछे कोई बेसिस ही नहीं है। चलिए एक एक करके हमको सारे पॉइंट्स पढ़ने हैं। अब इसके अंदर है ना पॉइंट्स पढ़ने हैं और उनको एक्सप्लेन करना है। बहुत ज्यादा यहां से सवाल बनने लायक मटेरियल नहीं है क्रिटिसिज्म से, आगे आएगा, लेकिन जो भी है हम पढ़ेंगे ना तभी हमको ये थ्योरी समझ में आने वाली है। वेरी फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे सामने एक पॉइंट लिखा हुआ है, पढ़ लेते हैं अपन, समझ लेते हैं। लिखा है कि डार्विन की थ्योरी ऐसे छोटे-छोटे वेरिएशंस के ऊपर फोकस कर रही थी जो वेरिएशन अगली जनरेशन में पास ही नहीं होते हैं। डार्विन ने कहा था ना कि वेरिएशंस हैं पॉपुलेशन में होते हैं और वो वेरिएशन नेक्स्ट जनरेशन के अंदर चले जाते हैं। तो डार्विन की जो थ्योरी थी उसके अकॉर्डिंग जो लोगों को समझ में आया, लोगों को ये लगा कि डार्विन जिन वेरिएशंस की बात कर रहे हैं वो वेरिएशन बहुत छोटे-छोटे हैं और ऐसे वेरिएशंस तो आगे पास ही नहीं होते हैं। तो जो वेरिएशन आगे पास नहीं होगा वो तो जाहिर सी बात है कि evolution में कोई रोल प्ले नहीं करेगा। तो ये एक क्रिटिसिज्म बना दिया गया इनकी थ्योरी का। दूसरा क्रिटिसिज्म ये थोड़ा अच्छा है, डार्विन की थ्योरी यूज एंड डिसयूज के कॉन्सेप्ट को ना तो एक्सप्लेन करती है ना एक्सेप्ट करती है। लेमार्क ने तो यूज एंड डिसयूज पे काफी फोकस किया था, उन्होंने तो काफी बताया था कि कैसे यूज एंड डिसयूज से ऑर्गन्स हैं वो या तो डेवलप होते हैं या गायब हो जाते हैं। पर डार्विन जो है वो इस चीज को नहीं मान रहे थे और वेस्टिजियल ऑर्गन की प्रेजेंस को नहीं मान रहे थे, एक्सप्लेन ही नहीं कर पाए। अगर हम वेस्टिजियल ऑर्गन्स को लेमार्क की यूज एंड डिसयूज थ्योरी के अकॉर्डिंग समझे तो vestigial organs are the best example of Lamarckism. जिस ऑर्गन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है वो ऑर्गन बॉडी में वेस्टिजियल बन गया है। डार्विन इस चीज के ऊपर किसी तरीके की एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए। डार्विन तो कहते हैं कि जो चीज ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन में हेल्प करेगी वही चीज ऑर्गेनिज्म के लिए बेनिफिशियल होगी। तो वेस्टिजियल ऑर्गन तो बॉडी के अंदर ना तो सर्वाइवल बढ़ाते हैं ना रिप्रोडक्शन बढ़ाते हैं, इसका मतलब वेस्टिजियल ऑर्गन तो किसी काम के नहीं है। तो फिर वेस्टिजियल ऑर्गन बॉडी के अंदर कर क्या रहे हैं, ये बात का जवाब डार्विन नहीं दे पाए। तो ये एक अच्छा और बढ़िया डिसएडवांटेज है डार्विन की थ्योरी का, क्रिटिसिज्म है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, He did not differentiate between somatic and germline mutations और वेरिएशंस। और इन्होंने तो बस ऐसे कहा था कि वेरिएशंस नेक्स्ट जनरेशन के अंदर जाते हैं।
डिफरेंशिएट तो लेमार्क ने भी नहीं किया था। लेमार्क ने भी इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर बताया था। विजमैन ने फिर बोला था कि अरे ऐसे नहीं होता है, जो भी चेंजेस जर्म सेल्स में आते हैं वही आगे जा सकते हैं। उसी प्रकार डार्विन ने भी क्लियर नहीं किया था कि जिन वेरिएशंस की हम बात कर रहे हैं, लेट्स से कि किसी इंसान के स्किन का कलर डार्क है, तो क्या वो डार्क कलर जेनेटिकली उसके अंदर है या ज्यादा धूप में रहने से आया है। डार्विन उस चीज के ऊपर फोकस नहीं कर रहे थे। डार्विन बस ऐसा है कि हाँ जो वेरिएशन है वो आगे जाएंगे। इन दोनों पॉइंट्स में डार्विन की गलती भी नहीं मान सकते अपन। डार्विन को नॉलेज नहीं था इतना। डार्विन के ही टाइम मेंडल भी अपना काम कर रहे थे, पर डार्विन को पता ही नहीं था मेंडल कौन है। डार्विन 1882 के अंदर मर गए थे। मेंडल की थ्योरीज का, प्रिंसिपल्स का रीडिस्कवरी कब हुआ था? 1900। वो तीन साइंटिस्ट थे, कार्ल कोरेंस, ह्यूगो डी व्रीज और शेरमार्क वाले। तो डार्विन को तो जीते जी पता ही नहीं चला कि मेंडल नाम के कोई इंसान है जिनके पास मेरे सवालों के जवाब हैं कि वेरिएशन कहां से आते हैं, सोमेटिक वेरिएशन क्या है, जर्म लाइन वेरिएशंस क्या है। डार्विन को नहीं पता था ये। तो हम अगर डार्विन के समय के अनुसार सोचें तो ये क्रिटिसिज्म है, पर आज सब पता है, आज ये क्रिटिसिज्म में नहीं आना चाहिए। वेल, अपन जो लिखा हुआ है वो पढ़ लेते हैं अपना दिमाग लगाए बिना। नेक्स्ट देखिए कुछ और जो क्रिटिसिज्म्स हैं। ये क्रिटिसिज्म कहता है कि स्पीसीज के अंदर कई डिफरेंसेस ऐसे होते हैं जो अडप्टिव नहीं होते हैं, बस ऐसे ही इंसिडेंटली आ जाते हैं। मैं बताऊंगा अभी आपको, इंसिडेंटली आ जाते हैं। इन डिफरेंसेस का evolution में कोई रोल ही नहीं है। ये एक्यूमुलेट क्यों हो रहे हैं, ये इनहेरिट क्यों हो रहे हैं, ये प्रिजर्व क्यों हो रहे हैं, इनका कोई मतलब नहीं है। डार्विन इनको नहीं एक्सप्लेन कर पाए। अब मुझे लग रहा है कि बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूं। आपको मैं एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूं। देखो, मान लीजिए कि ये बर्ड स्पीसीज है एक, ठीक है, ये एक बर्ड स्पीसीज है। इस बर्ड की बॉडी के ऊपर यहां पर एक ब्लैक कलर का स्पॉट है, ऐसे।
यहां के थोड़े से जो फीदर्स हैं वो काले हो गए हैं, एक ब्लैक स्पॉट बन गया। अब ये वाला जो ब्लैक स्पॉट है इसका कोई भी रोल हमें समझ ही नहीं आ रहा क्यों बना है। ये जो बॉडी के ऊपर ब्लैक कलर का निशान बना है इसका क्या रोल है? ना तो ये रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है, ना सर्वाइवल में हेल्प कर रहा है, ना ही इससे कोई कंपटीशन कम हो रही है, ना ही इससे कोई प्रीडेटर से बचा जा रहा है। मतलब इसका ओवरऑल क्या रोल है? तो नेचर इस निशान को प्रिजर्व क्यों कर रही है जब इसका कोई रोल ही नहीं है, जब ये इंडिविजुअल की सर्वाइवल, फिटनेस, रिप्रोडक्शन किसी में रोल प्ले नहीं कर रहा, तो ये क्यों इनहेरिट हो रहा है, क्यों ये नेक्स्ट जनरेशन के अंदर पास हो रहा है? इस बात का डार्विन जवाब नहीं दे पाए। कई सारे आपको ऐसे ऑर्गेनिजम्स, ऐसी स्पीसीज मिलेगी जिनमें कई ऐसे चेंजेस हैं जो कोई एडप्टेशन नहीं है। ये ब्लैक निशान कोई एडप्टेशन थोड़ी है, फिर ये आया ही क्यों आया, तो ये आगे पास क्यों हो रहा है? ये बात डार्विन नहीं बता पाए। ये एक इंसिडेंटल है कि भाई जीन है उसमें कोई या तो म्यूटेशन हो गया होगा या हो सकता है ऐसा कोई जीन होगा जिससे ये पिगमेंट बन जाता है, पर उसका कोई रोल है नहीं। तो फिर ऐसी चीजें क्यों एक्यूमुलेट की जा रही है? प्रिजर्व करने का मतलब हो गया इनको बचाना, बचाने का मतलब हो गया कि ये नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा, उसके नेक्स्ट में जाएगा, उसके नेक्स्ट में जाएगा, उसके नेक्स्ट में जाएगा। सो, क्यों आखिर ऐसा किया जा रहा है ऐसे ऑर्गेनिजम्स, ऐसे जो करेक्टर्स हैं उनके साथ में? तो ये हुआ हमारे पास में एक और थ्योरी, एक और क्रिटिसिज्म, ठीक ठाक टाइप का है, बहुत अच्छा भी नहीं है, बहुत खराब भी नहीं है। Next point, why are the inherited characteristic not dilute when organism possessing them breed with others without them? इसका क्या मतलब है? जैसे मान लीजिए कि मैं ये कहूं आपको कि एक आ, से मेल है और एक फीमेल है, ठीक है, एक सेकेंड अपन समझते हैं। पिकॉक की बात कर लेते हैं, चलिए पिकॉक, और ये पीहेन है। एक पिकॉक एक पीहेन। ये जो पिकॉक है ना, इसके पास में बहुत सारे अच्छे अच्छे कलरफुल फीदर्स हैं, बढ़िया से ऐसे पूंछ इसकी चमकीली बड़ी सी बहुत अच्छी है। अब इसने मैटिंग करी पीहेन के साथ। पीहेन के पास में तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ना तो कोई बढ़िया अट्रैक्टिव कलर होते हैं, ना कोई बढ़िया सी लंबी सी टेल होती है। अब मान लो कि इन दोनों की मेटिंग से मेल प्रोजेनी पैदा होता है।
प्रोजेनी। तो इस मेल प्रोजेनी के पास में बहुत बढ़िया लॉन्ग टेल बन जाती है, इसके पास में कलरफुल फीदर बन जाते हैं, कलरफुल फीदर्स। ये ऐसा क्यों हुआ? वरना ऐसा होना चाहिए था कि एक पेरेंट के पास में करेक्टर्स हैं, दूसरे के पास नहीं है, तो प्रोजेनीज में एवरेज करेक्टर जाना चाहिए। इस बात का भी डार्विन के पास में कोई जवाब नहीं था। आप आराम से इसको देखें, क्या कहना चाह रहे हैं हम यहां पे कि एक मेल और एक फीमेल की जब मैटिंग कराई तो उनके मेल प्रोजेनी के पास में एग्जैक्ट वैसे के वैसे ही करेक्टर्स पहुंचे जैसे कि फादर के पास थे। यदि यहां पर एक फीमेल प्रोजेनी बनती है तो उसके पास में कलरफुल फीदर्स नहीं होंगे। ऐसा क्यों नहीं हो जाता कि भाई दोनों के पास में, यानी कि प्रोजेनीज के पास में एवरेज करेक्टर्स पहुंच जाए? कोई जवाब नहीं है, ये क्रिटिसिज्म है। नेक्स्ट पॉइंट, डार्विनिज्म एक्सप्लेन करता है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो कि बहुत बढ़िया बात है, पर दिक्कत यह है कि ऑर्गेनिज्म फिट बनते कैसे हैं, इस बात का डार्विन के पास में कोई भी जवाब नहीं है। ऑर्गेनिज्म फिट हुआ कैसे, ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट उसके पास में आई कहां से? Darwin explains survival of the fittest but he didn't explain arrival of the fittest. Organism fit बना तो बना कैसे? सर्वाइव तो करेगा वो, पर वो फिट कैसे है नहीं पता। उसके पास कैसे आए वो जीन जो उसको एडवर्स कंडीशन के अंदर सर्वाइव करने में मदद कर रहे हैं? तो ये बात का डार्विन के पास में कोई जवाब नहीं था, तो ये इनका एक क्रिटिसिज्म बन गया। Next point, natural selection does not account for the beginning of organ or how an organ can be useful in initial stages. जैसे नेचुरल सिलेक्शन ये तो कहता है कि जिसके पास में बेटर करेक्टर्स होंगे वो सर्वाइव करेगा, पर ये बेटर करेक्टर्स का ओरिजिन कैसे हुआ, बेटर करेक्टर्स बने कैसे, इनकी बिगनिंग कैसे हुई, इस बात का नेचुरल सिलेक्शन कोई जवाब नहीं देता है। मोर के पास में, पिकॉक के पास में कलरफुल फीदर्स हैं, लेकिन ये इनिशियली बने कैसे? नो डाउट वो सेक्सुअल सिलेक्शन के अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, हम बाद में बात करेंगे, पर आखिर इनकी बिगनिंग हुई कैसे, ये जवाब नहीं दे पाए थे डार्विन, क्रिटिसिज्म बन गया। बट ये कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, ये वही बात है कि एक ऑर्गन है जिसके इस्तेमाल से यदि ऑर्गेनिज्म सर्वाइव और रिप्रोड्यूस कर पा रहा है तो वो ऑर्गन धीरे धीरे नेचर में रखा जाएगा। जैसे कैनाइन टीथ है, शेर है, है ना, आ, कोई टाइगर है, लायन है, इनके कैनाइन टीथ बहुत मजबूत होते हैं क्योंकि ये कैनाइन की मदद से ही अपने शिकार को मारते हैं। उसके गर्दन के अंदर कैनाइन टीथ है वो गड़ा देंगे तो इससे वो शिकार मर जाएगा, तो फूड मिलने में हेल्प कर रहा है वो, तो वो कैनाइन टीथ है धीरे धीरे उनका स्ट्रांग होता गया। हमारा कैनाइन टीथ उतना स्ट्रांग नहीं है क्योंकि हम खाना उस तरीके से नहीं खाते हैं जैसे वो खाते हैं, तो हमारा कैनाइन टीथ काफी खराब हो गया है। सो, डार्विन के पास में जवाब नहीं था, तो ये उनका क्रिटिसिज्म माना जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, डार्विन की थ्योरी ये एक्सप्लेनेशन नहीं देती है कि किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर का ओवर स्पेशलाइजेशन कैसे होता है, यानी कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई है। देखिए, it does not explain over specialization of particular structure which in some cases had lead to the extinction of its possessors like antlers of extinct Irish deer and large special tusk of Jefferson mammoth. देखो ये एक नाम आया है एंटलर। एंटलर का मतलब क्या होता है? एंटलर का मतलब होता है बड़े बड़े सींग। आपने देखा होगा जो बारह सींगा टाइप का एक हिरन होता है, इस तरीके का एक बार मैं बना लेता हूं। इसके पास बहुत बड़े बड़े एंटलर्स थे। ये इरिश डियर है, ये एक्सटिंक्ट हो गया। इतने बड़े एंटलर्स क्यों बने? इनका ओवर स्पेशलाइजेशन हो रखा है। ओवर स्पेशलाइजेशन का मतलब है जरूरत से भी ज्यादा डेवलप हो गए हैं ये। अच्छा, जो मैमथ होते थे उन मैमथ के पास में एक बड़ी सी सूंड होती थी, है ना, हाथी जैसे वो दिखते थे इस तरीके के, और इनके पास में एक लंबी सी सूंड होती थी। इसका रोल क्या है? इतनी लंबी सूंड किस काम की? ये चीज डार्विन एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, तो ये क्रिटिसिज्म बना दिया गया उनका। फिर आता है it could not tell whether behaviour are acquired and modified through the natural selection और नॉट। कोई भी टाइप का जो बिहेवियर होता है वो बिहेवियर कैसे एक्वायर हुआ।
जैसे किसी को गुस्सा आता है तो वो गुस्सा आना क्यों स्टार्ट हुआ, जैसे कोई बहुत कूल है तो वो क्यों है, जैसे कोई अपने प्रीडेटर से बच सकने में माहिर है तो वो ऐसा क्यों है। मतलब कोई भी जो ऑर्गेनिज्म का बिहेवियर है वो बिहेवियर आखिर डेवलप कैसे हुआ, क्या वो एक्वायर्ड है या वो बिहेवियर पहले से होता था और थोड़ा थोड़ा मॉडिफाई होकर वो आज जैसा है वैसा बन गया है, ऐसा कुछ है क्या? नेचुरल सिलेक्शन ने ऐसा किया है क्या? इस बात का डार्विन के पास में जवाब नहीं था। तो ये भी क्रिटिसिज्म हो गया। फिर आगे देखते हैं, Natural selection does not explain the origin and development of coordinated set of structure and co-adaptations. Coordinated set of structures का मतलब क्या है कि ऐसी स्ट्रक्चर जो एक साथ काम आती है। जैसे मान लीजिए कि मैं कहूं आपसे कि एक हाथ से कोई चीज पकड़ना और दूसरे हाथ से तोड़ना, तो ये दोनों हाथ मिलके काम कर रहे हैं ना। ये ऐसी और भी कई स्ट्रक्चर्स हो सकती हैं। तो ये कोऑर्डिनेटेड स्ट्रक्चर्स कैसे डेवलप हुई ये नहीं बता पाए डार्विन। उसके साथ साथ को अडप्टेशन, मतलब को evolution की बात हो रही है कि आ, फ्लावर के पास में ब्राइट कलर है तो इंसेक्ट आ जाएंगे, इंसेक्ट जिस समय पर आते हैं एक्टिव होते हैं उस समय फ्लावर के पास में नेक्टर्स होना चाहिए ताकि पॉलिनेशन बेटर हो सके। को evolution नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे, ये इनका क्रिटिसिज्म बन गया। आगे बढ़ते हैं, whose effectiveness depend upon perfections. इन करेक्टर्स की जो इफेक्टिवनेस है वो परफेक्शन पे डिपेंड करती है, जितने ज्यादा परफेक्ट होंगे ये उतना अच्छे से वो करेक्टर देखने को मिलेगा। कोई मान लो इंसेक्ट है वो रात को एक्टिव होता है, तो फ्लावर को रात को अपना आ, जो प्लांट है उसको रात को फ्लावर खोलना पड़ेगा। कोई इंसेक्ट ऐसा है जिसको ज्यादा नेक्टर चाहिए खाने के लिए, तो ऐसे प्लांट को ज्यादा नेक्टर बनाना पड़ेगा अपने इंसेक्ट के लिए। इस तरीके से जो को evolution होता है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। Adaptation such as electric organ of fishes, कुछ कुछ फिशेज होती ना जिनमें करंट आता है टच करने पर। मिमिक्री इन कैलिमा बटरफ्लाई, ये नेचुरल सिलेक्शन से एक्सप्लेन नहीं हो पा रही है, तो ये क्रिटिसिज्म बना बना के छोड़ दिए गए। ये हुआ हमारे पास में डार्विनिज्म के क्रिटिसिज्म। अब कुछ क्रिटिसिज्म जेन्युइन है, बट कई सारे क्रिटिसिज्म इसलिए क्रिटिसिज्म है कि डार्विन के पास में उस समय नॉलेज नहीं था, ज्यादा ध्यान वो दे नहीं रहे थे, वो याद से जब लौट कर आए थे तो बीमार पड़ गए थे काफी ज्यादा, तो कुल मिलाकर के बस ऐसे ही चल रहा था। अब इनके आगे की जर्नी की बात करते हैं अपन।
डार्विन ने आर्टिफिशियल सिलेक्शन को बहुत इंपॉर्टेंट माना। डार्विन क्या कहते हैं कि हम ह्यूमन बीइंग अपनी मर्जी से क्रॉस करा करा के बेटर वेराइटीज बना सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो डार्विन कहते हैं कि जब एक इंसान जैसा तुच्छ प्राणी अपनी मदद से ऑर्गेनिजम्स को बेटर बना सकता है तो नेचर तो क्यों नहीं बना सकती फिर? हाँ, हम जो काम करेंगे उसका रिजल्ट जल्दी मिल जाएगा और नेचर से वो काम होगा तो टाइम लगेगा, पर जब ह्यूमन बीइंग चेंजेस ला सकता है तो नेचर तो 100% चेंजेस ला सकती है। ये डार्विन का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, उन्होंने आर्टिफिशियल सिलेक्शन को इंपॉर्टेंट माना। हम अपनी मर्जी से सेलेक्ट करेंगे इंडिविजुअल को कि हमें ये फिट दिख रहा है, ये फिट दिख रहा है, ये फिट दिख रहा है, इनमें आपस में क्रॉस कराओ तो इनसे फिट प्रोजेनी पैदा होंगे। फिर यही चीज रिपीट करते जाओ, फिट फिट इंडिविजुअल्स का सिलेक्शन करके उनका क्रॉस कराते जाओ, इसे कहते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन। और इससे डेफिनेटली जो डोमेस्टिक प्लांट एंड एनिमल्स होते हैं उनके रेसेस के अंदर, वेराइटीज के अंदर इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। तो जब ह्यूमन ऐसा कर सकता है तो नेचर तो पक्का ऐसा कर सकती है। Natural selection does not explain the evolution of terrestrial animals from aquatic forms. हम ये मानने को तैयार है ना आज कि जीवन की उत्पत्ति पानी में हुई थी, मतलब life originated in the water and life came out from the water. पर according to Darwinism and according to natural selection इस बात को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता कि टेरिस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है वो पानी के बाहर क्यों आए, क्योंकि ओशियन तो बहुत बड़े-बड़े हैं। आप ये भी नहीं कह सकते कि उस हैबिटाट के अंदर जो है फूड की कमी हो गई है, पानी की कमी हो गई है, क्या जरूरत थी बाहर निकलने की। Every organism is adapted to its habitat, ये बात हम इकोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं ना, हर ऑर्गेनिज्म अपनी हैबिटाट के अंदर बेस्ट अडेप्टेड रहता है। तो जो ओशियन वाले ऑर्गेनिजम्स थे उनके लिए ओशियन छोटा तो नहीं पड़ा था, तो फिर वो बाहर आए ही क्यों? ये चीज नेचुरल सिलेक्शन से एक्सप्लेन नहीं होती है। ये चीज ऐसे सेलेक्ट, ऐसे हम बता बोल सकते हैं कि कोइंसिडेंटली बाहर आ गए होंगे, आने की कोशिश करी होगी, पर नेचुरल सिलेक्शन इसका जवाब नहीं देता है। तो ये भी एक क्रिटिसिज्म हो गया। फिर उसके बाद में Specific objections were raised to the theory of sexual selection. देखो मैंने आपको सेक्सुअल सिलेक्शन अभी पढ़ाया नहीं है, पढ़ाऊंगा मैं आपको अलग से, एक, एक क्लास पूरी की पूरी लगेगी, हो सकता है दो क्लासेस भी लग जाए क्योंकि बड़ा टॉपिक है। तो सेक्सुअल सिलेक्शन की थ्योरी सिंपली ये कहती है कि भाई जो मेल अट्रैक्टिव होगा, जिसके पास बेटर जीन्स होंगे, उसको सेलेक्ट किया जाएगा। जो मेल बेटर होगा उसको सेलेक्ट किया जाएगा और जो मेल बेटर नहीं होगा उसको सिलेक्शन, उसका सिलेक्शन नहीं होगा। तो बेटर मेल को सेलेक्ट करेंगे, उसके जीन आगे जाएंगे, प्रोजेनीज के अंदर मैटिंग करेंगे फीमेल, ऐसे ऐसे करके थ्योरी है सेक्सुअल सिलेक्शन की। क्रिटिसिज्म क्या बनाया गया कि सेक्सुअल सिलेक्शन की जो थ्योरी है वो passivity on the part of male के ऊपर फोकस करती है और एक active choice on the part of female. मतलब जो मेल है वो पैसिव है, भगवान ने उसको अच्छे करेक्टर्स दे दिए हैं तो वो करेक्टर लेके बैठ गए आपने। फीमेल ज्यादा एक्टिव है, उसको टेंशन है कि मुझे बेटर मेल मिले, मैं बेटर मेल का सिलेक्शन करूं। ये ऐसा क्यों चल रहा है नेचर के अंदर, ये इस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं डार्विन। डार्विन ने ये तो एक्सप्लेन कर दिया कि सेक्सुअल सिलेक्शन थ्योरी है वो कैसे हो पाएगी, कैसे काम करती है, पर इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि मेल पैसिव क्यों है, जबकि रिप्रोडक्शन तो म्यूचुअल एफर्ट होता है दोनों का। खैर कि वो ये कि मेल है उसको ज्यादा ब्यूटीफुल अट्रैक्टिव क्यों बना दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट, तो यहां तक हुआ अपने पास में डार्विन का क्रिटिसिज्म, कैसे लोगों ने क्रिटिसाइज किया, कुछ अच्छी चीजें कुछ ऐसे ही हवा में बातें करी है, पर क्रिटिक्स तो हमेशा रहते हैं और होने भी चाहिए। क्रिटिक्स क्रिटिक्स होते हैं, उनसे इंप्रूवमेंट आता है। चलिए अब बात करेंगे developing the theory of evolution. अब जो क्रिटिसिज्म वाला पार्ट पढ़ा है उसको एक बार साइड में करिए। डार्विन अपनी जर्नी से लौट कर आए सैंतीस के अंदर, आराम से थोड़ा अपने दोस्तों से मिले, घर वालों से मिले, चार्ल्स लयल से मिले जिनकी किताब उन्होंने बीगल पे बैठ के पढ़ी थी। <coughs> थैंक यू कहा उनको। दो अक्टूबर को आए थे वो, उनतीस अक्टूबर को चार्ल्स लयल ने उनको इनवाइट किया अपने घर पे खाना खाने के लिए। फिर उनमें फ्रेंडशिप हो गई। अब डार्विन ने क्या किया, अपना जो काम था उसको लिखना चालू किया।
और उन्होंने 490 पेजेस लिख दिए, 490 पेजेस लिखे। लेकिन दिक्कत कहां आ गई उनको, वो बाइबल के अगेंस्ट चले गए, काम पब्लिश नहीं हो पाया, लेकिन वो अंदर ही अंदर अपना काम करते रहे, थ्योरी बनाते रहे, बनाते रहे। फिर एक दिन उन्नीस, सॉरी, अठारह सौ अट्ठावन के अंदर उनके पास में एक पार्सल आता है। उस पार्सल में वालास नाम के एक साइंटिस्ट थे जो कि एक मलाय आर्चिपेलेगो आइलैंड्स का ग्रुप है ट्रॉपिकल रीजन में, मैं बताऊंगा, वहां पर काम कर रहे थे। जैसे डार्विन गए थे गैलापेगस आइलैंड के ऊपर, वो मलाय आर्चिपेलेगो आइलैंड्स का ग्रुप है, वहां गए थे। उन्होंने भी नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी इंडिपेंडेंटली दी। उनका लेटर जब लयल ने पढ़ा, और लयल के साथ जोसेफ डॉल्टन हुकर, जो बॉटनी वाले बेंथम एंड हुकर है, वो वाले हुकर, दोनों ही डार्विन के फ्रेंड है, तो उन्होंने जब पढ़ा पेपर तो डार्विन को प्रमोट किया कि आपके जैसा सोचने वाला दुनिया में एक और इंसान है, आप पब्लिश करो अपना काम। फिर लीनियन सोसाइटी होती थी उस समय लंदन के अंदर, जैसे आजकल अपने को अगर रिसर्च पेपर पब्लिश करना होता है तो हम रिव्यू के लिए भेजते हैं ना, दूसरे साइंटिस्ट को भेज सकते हैं या किसी इंस्टीट्यूट को भेज सकते हैं। जब आप रिसर्च या पीएचडी कर रहे होते हो तो आपको अपने रिसर्च पेपर पब्लिश कराने के लिए रिव्यू करने के लिए भेजने होते हैं। तो उस समय लीनियन सोसाइटी थी एक लंदन के अंदर, उनके सामने उनका काम रखा एंड then ये थ्योरी पब्लिश हुई। वलास हमेशा से, जब से उनको ये पता चला कि मेरा जो काम है वो काम डार्विन पहले से करके बैठे हैं, तो वलास हमेशा से पूरे काम का क्रेडिट डार्विन को ही देते थे कि नहीं ये काम आपका है, पहले आपका हक है इसके ऊपर। वो कहते थे मिस्टर डार्विन्स थ्योरी। कोई उनसे पूछता था तो ये बोलते थे कि ये मिस्टर डार्विन की थ्योरी है, उनकी थ्योरी नहीं है। फिर उनको जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज बुक है उसका को ऑथर बनाया गया, डार्विन ऑथर बने। आगे मैं और बताऊंगा आपको, पहले अपन यहां पर वापस कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। डार्विन ने लगभग 20 साल लगा दिए अपनी थ्योरी को डेवलप करने के लिए। जैसे मैं आपको बताऊं कि 1837 में वो लौट के आए थे, 1838 में उन्होंने अपना आ, काम करना चालू किया था वापस से, थोड़ा थकान वकान उतार के अपना रेस्ट वेस्ट कंप्लीट करके 1838 से वापस वो अपने काम पे लग गए। उसके बाद 20 साल लगा लो, 1858, तक उनकी थ्योरी जो है वो प्रिपेयर हुई थी। उनसठ के अंदर नेक्स्ट ईयर पब्लिश होगी, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो 20 साल लगा दिए डार्विन ने अपना काम पब्लिश करने के अंदर, ठीक है, जो टाइम है लगता है लगता है। देन नेक्स्ट टू दिस 1844 की बात है, उन्होंने एक प्राइवेट ऐसे लिखा, मतलब किसी को दिखाया नहीं, बस अपने लिए लिख के रखा उसको। और 1856 के अंदर finally began a book he intended intended to call natural selection. 1856 के अंदर देन उन्होंने वो किताब लिख दी थी। अब उसके बाद में देखिए, जून की बात है 1858 की, 1858 मतलब 20 साल बाद डार्विन को एक लेटर मिला, another traveller British naturalist Alfred Russel Wallace. आपको लाइन टू लाइन कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको। evolution कभी भी आप लाइन टू लाइन तो याद ही ना करें, आप evolution को इतना अच्छे से पढ़ लीजिए कि किसी भी तरीके से लाइन लिखी हुई हो तो आप उसका अर्थ निकाल लें, यही चीज है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वरना लाइन टू लाइन किसी को भी याद होता भी नहीं है, करना भी नहीं है। तो आप यहां से क्या याद करेंगे, आप ये याद करेंगे कि डार्विन अपना काम कर रहे थे, 1858 के अंदर उनको वलास का एक पेपर मिला, बस इतना ही बहुत है। और 1858 को ना भी याद करो तो चलेगा, ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि एक इंटरेस्ट डेवलप हो सके आप लोगों के अंदर। खैर 1858 के अंदर 20 साल बाद वलास नाम के एक वैज्ञानिक थे, नेचुरलिस्ट थे एक्चुअली, उन्होंने अपना काम किया था एकदम नेचुरल सिलेक्शन के ऊपर। तो वो उन्होंने डार्विन को एक्चुअली भेजा, तो लयल एंड हुकर को था, फिर उन्होंने पढ़ के डार्विन को दिया कि देखो आपके जैसा भी कोई है दुनिया के अंदर। तो ये हुआ। अब उसके बाद में Wallace independently arrived at a very similar idea to Darwin's natural selection. Wallace Darwin के नेचुरल सिलेक्शन के जैसे आइडिया के ऊपर पहुंचे, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या हुआ, डार्विन के फ्रेंड थे लयल एंड हुकर, इन दोनों ने एक अनाउंसमेंट किया मिलकर के, किसके सामने, Linnean Society in London in 1858। Wallace और डार्विन दोनों का जो आइडिया था इन्होंने इस इंस्टीट्यूट के सामने रखा कि भाई ये पकड़ो, नई चीज आई है कुछ।
जब ये बात प्रूव हो गई कि भाई बहुत अच्छी थ्योरी दी गई है, तो उसको पब्लिश कराने पे जोर दिया गया कि अरे ये किताबों में क्या कर रही है 20 साल से, पब्लिश करो इसको। By then Darwin was already written a abstract of his full findings. मतलब एब्स्ट्रैक्ट तो वो पहले लिख ही चुके थे, पीछे देखा ना अपन ने उन्नीस, अठारह सौ चौवालीस के अंदर, तो वो एब्स्ट्रैक्ट लिख सक, लिख चुके थे और उनका टाइटल था on the origin of species. On the origin of species. कैसे ये टाइटल चेंज हुआ, क्या इसके पीछे की घटना है, सब बताऊंगा मैं आपको। वलास के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ये जो वलास है ये कहां काम कर रहे थे? मलाय आर्चिपेलेगो नाम है, जगह का नाम है मलाय आर्चिपेलेगो। अब ये मलाय का आर्चिपेलेगो है, ये कहां पड़ता है वो भी मैं आपको नक्शा दिखा दूंगा, तो दिमाग में थोड़ा सा आपको रहेगा। Had independently conceived of natural selection, ये बात बहुत बार कर ली अपन ने। He always gave credit to Darwin for the concept of natural selection, और उन्होंने हमेशा कहा था मिस्टर डार्विन्स थ्योरी, ठीक है ना। तो ऐसे लोग भी हुए हैं दुनिया के अंदर जो कि अपना क्रेडिट दूसरे को दे देते हैं जेन्युइनली। ये देखो, ये आपका वर्ल्ड मैप है। यदि आपको पीछे की क्लास याद है थोड़ी बहुत, तो ये साउथ अमेरिका है और इस साउथ अमेरिका से कुछ 940 मील दूर पानी के अंदर ये है गैलापेगस आइलैंड। ये गैलापेगस आइलैंड्स है। अब आपको ये लग रहा, और ये मलाय आर्चिपेलेगो है, इधर डार्विन ने काम किया और इधर किसने काम किया, वालास ने। अब आपको ये लग रहा होगा कि ये काफी दूर है, पर दुनिया तो गोल है, इसको आप फोल्ड करो ऐसे तो ये और ये पास में आ जाएंगे, बहुत ज्यादा तो नहीं है पर ठीक है। अच्छा, यदि मैं एक बीच में लाइन खींच दूं तो आपको पता है ये एरिया क्या होगा, ये इक्वेटोरियल लाइन, इसके ऊपर होगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और नीचे है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो कुल मिलाकर के ये एरिया जो है ये ट्रॉपिकल एरिया है, this area is tropical area.
तो वलास का जो काम है वो भी ट्रॉपिकल एरिया के अंदर है और डार्विन का जो काम है वो भी ट्रॉपिकल एरिया के अंदर है। ये वलास के बारे में जानकारी होगी। अब अपन बात करते हैं ओरिजिन ऑफ स्पीसीज की, किस तरीके से वो बुक पब्लिश हुई, क्या उस बुक की जर्नी थी। ये आपके सामने है उस बुक का फर्स्ट एडिशन का फोटो। टाइटल है on the origin of species by the means of natural selection. ये कंप्लीट है, बट इसका ओरिजिनल जो टाइटल था वो on the origin of species था। इतना हुआ। अब इस बुक के पीछे की छोटी सी हिस्ट्री है वो मैं आपको बता देता हूं क्या हिस्ट्री है। देखो, इस बुक का फर्स्ट एडिशन आया था 24 नवंबर, 24 नवंबर 1859 को, जिसका टाइटल था on the origin of species. और इसके फर्स्ट एडिशन के पीछे काफी इंटरेस्टिंग एक स्टोरी है। जब डार्विन अपना काम उस सोसाइटी के सामने, लीनियन सोसाइटी ऑफ लंदन के सामने रख रहे थे, तो एक मार्केट के अंदर सारी जो इस फील्ड से रिलेटेड है, मतलब जो evolution से या जो साइंस से रिलेटेड है, उनके अंदर ये बात फैल गई थी कि ऐसी कोई थ्योरी है और इसके ऊपर जल्दी ही किताब आने वाली है। तो सब लोग बड़े क्यूरियस थे कि जल्दी से वो किताब आ जाए बस। और इधर डार्विन थे जिनको बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं था कि ये किताब छपेगी, बिकेगी। तो बहुत डरते डरते उन्होंने इस किताब की केवल 1250 कॉपीज का ऑर्डर दिया कि भाई 1250 कॉपी छाप दो, ये बिक जाए तो ही गनीमत है। अब हुआ क्या कि लोग तो पहले से तैयार बैठे थे कि भाई ये किताब जल्दी से आए। जब लोगों को ये पता चला कि ये किताब छप रही है, तो किताब के एक्चुअल पब्लिश होने से पहले ही 22 नवंबर, दो दिन पहले ही, इन सारी की सारी 1250 कॉपीज को बिना किताब बने ही खरीद लिया गया। पहले ही इनका एक साथ ऑर्डर आ गया कि ये सारी हमारी है, हम लेंगे, सारी की सारी खरीदेंगे। यानी वो किताब की तरह बाइंड नहीं हुई थी, अभी पन्ने थे वो खाली छपे हुए और वो पेजेस ही खरीद लिए गए थे। उसके बाद अचानक से रातों रात डार्विन बन गए सुपरस्टार, सेलिब्रिटी बन गए थे।
अब ये जो पहली एडिशन है, इस पहली एडिशन के अंदर एकदम क्लियर कट शब्दों के अंदर लिखा हुआ था कि लाइफ का ओरिजिन डिसेंडेंट विथ मॉडिफिकेशन और ये सब वो सब बाइबल नहीं है, बाइबल में जो बात लिखी है वो सही नहीं है, गॉड ने कुछ नहीं बनाया। बढ़िया कंट्रोवर्सी हुई। अब उस कंट्रोवर्सी का नतीजा ये निकला कि डार्विन को अपनी बातें मॉडिफाई करनी पड़ी। सेकेंड एडिशन आया, थर्ड एडिशन आया, फोर्थ एडिशन आया। बहुत ज्यादा कुछ इनके अंदर नहीं है, पर हाँ छोटे छोटे चेंजेस हैं। जैसे कि इन्होंने अपनी जो थ्योरी है उसमें जहां जहां बाइबल के लिए लिखा हुआ था वो सब हटाया उन्होंने कि भाई ये बातें मत लिखो अपनी थ्योरी के अंदर, और कुछ लैंग्वेज को थोड़ा सा मैनिपुलेट करके लिखो। जैसे <clears throat> स्टार्टिंग के अंदर ही गॉड को थैंक यू बोल दो, तो बाद में अगर आप कुछ लिखोगे तो उसका इंपैक्ट उतना ज्यादा नहीं आएगा, ऐसे करके कुछ तो था। बात आती है फिफ्थ एडिशन की। एक इंपॉर्टेंट चेंज हुआ फिफ्थ एंड सिक्स्थ एडिशन के अंदर। फिफ्थ एडिशन के अंदर डार्विन ने फर्स्ट टाइम, पहली बार सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का कॉन्सेप्ट ऐड किया। उससे पहले उसमें सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का कॉन्सेप्ट था नहीं। तो जो हमने डार्विन के पोस्टुलेट्स पढ़े हैं वो डार्विन के ओवरऑल पूरा काम करने के बाद के पोस्टुलेट्स हैं। फिफ्थ एडिशन के अंदर डार्विन ने for the very first time survival of the fittest को ऐड किया। और मैंने आपको लास्ट लेक्चर के अंदर यह बताया था कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट ये भी डार्विन का ओरिजिनल आइडिया नहीं है। ये आइडिया भी सबसे पहले हर्बर्ट स्पेंसर ने दे दिया था in his principle of biology 1864 में। तो ठीक है, चलिए कोई काम की चीज मिल रही है डार्विन को तो डार्विन खुशी खुशी एक्सेप्ट करते हैं। सिक्स्थ एडिशन के अंदर क्या हुआ, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, ये टाइटल चेंज किया, on was removed from the title of the book. Title जो था किताब का on the origin of species by the process of natural selection, उसमें से ऑन हटा लिया, किताब बन गई द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। आज भी इसी नाम से आ रही है ये किताब। छह एडिशन डार्विन के जिंदा रहते रहते आए, उसके बाद डार्विन की डेथ हो गई और आगे के एडिशन कोई और ही करता रहा। मतलब कि बस अब ठीक है, उसमें एडिशन चेंजेस चलते रहते हैं, पर डार्विन के जिंदा रहने तक इस बुक के टोटल छह एडिशंस है वो आते हैं। तो ये है हमारे पास में इस किताब के पीछे की कहानी। इतना ही इसके अंदर करना है और कुछ नहीं, ये बातें थोड़ी थोड़ी पता होनी चाहिए। अब डार्विन की इवोल्यूशनरी थ्योरी क्या कहती है, किस तरीके से डार्विन है वो अपनी थ्योरी को डेवलप करते हैं, क्या मेन पॉइंट्स है, बेसिकली तो हमको वही पढ़ने हैं, तो एक एक करके फोकस करते हैं।
द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में दो मेजर थ्योरीज हैं। पहली थ्योरी है डिसेंडेंट विथ मॉडिफिकेशन, दूसरी थ्योरी है natural selection. Descendant with modification क्या होता है? इसका मतलब यह है कि जैसे कोई जनरेशन वन है, जनरेशन वन, ये जनरेशन रिप्रोडक्शन करेगी और रिप्रोडक्शन करके बनाएगी जनरेशन टू। जनरेशन टू रिप्रोडक्शन करेगी और इससे बनेगी जनरेशन थ्री। जनरेशन थ्री रिप्रोडक्शन करेगी, जनरेशन फोर बनेगी, एंड सो ऑन, चलता रहेगा। अगली जनरेशन को बोलते हैं डिसेंट। अगली जनरेशन को डिसेंट बोलते हैं। हम अपने पेरेंट्स के डिसेंट हैं, हमारी नेक्स्ट जनरेशन हमारी डिसेंट होगी। विथ मॉडिफिकेशन का मतलब होता है थोड़ा सा अलग होगी वो। तो जो फर्स्ट जनरेशन के अंदर चेंजेस थे उससे ज्यादा चेंजेस या उससे थोड़ा सा अलग टाइप की जनरेशन टू है। जनरेशन टू से थोड़ी अलग जनरेशन थ्री है, थ्री से अलग फोर है। इसे कहते हैं डिसेंट विथ मॉडिफिकेशन। एक तो ये बात ज्यादा जरूरी थी डार्विन की थ्योरी के अंदर। नंबर टू, नेचुरल सिलेक्शन। मैंने आपको लास्ट लेक्चर के अंदर समझाया था कि नेचुरल सिलेक्शन का आप सिंपल सा मीनिंग निकालो, जिंदा बचना। जो जिंदा बच गया उसका नेचुरल सिलेक्शन हो गया, नेचर ने उसे सेलेक्ट कर लिया है। पर ऐसी बात थोड़ी ना बोली जाएगी कि जिंदा बच गया नेचुरल सिलेक्शन। थोड़ा सा इसको बढ़िया सी लैंग्वेज के अंदर बटर लगा के लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा कि पॉपुलेशन के अंदर कुछ ऑर्गेनिज्म के पास में बेटर करेक्टर्स होते हैं, बेटर करेक्टर वाले ऑर्गेनिजम्स को नेचर सर्वाइव करने का मौका देती है, जिनके पास में अच्छे करेक्टर्स नहीं होते हैं उनको नेचर एलिमिनेट कर देती है, जो सर्वाइव करता है वो रिप्रोडक्शन करता है, फिर अपने करेक्टर्स को नेक्स्ट जनरेशन के अंदर पास कर देता है। तो ऐसे करते करते नेचुरल सिलेक्शन हो गया। कुल मिलाकर के बात वही है जो हमने इन शॉर्ट बोली है, जो जिंदा बचा उसका नेचुरल सिलेक्शन। अब इस थ्योरी के जो दोनों पॉइंट्स हैं मैं आपको दोनों एक एक करके बता देता हूं। पहला पॉइंट डिसेंट विथ मॉडिफिकेशन, जो मैंने अभी आपको समझाया कि अगली जनरेशन को डिसेंट बोलते हैं, वो थोड़ी सी पिछली जनरेशन से अलग होती है, उसको विथ मॉडिफिकेशन बोलते हैं। अब इस चीज को कैसे लिखा जाएगा साइंटिफिकली या लैंग्वेज में कैसे लिखा जाएगा वो आपके सामने है। It holds that all species, चाहे वो जिंदा हो या चाहे वो मर गई हो, हैव डिसेंडेड, मतलब रिप्रोड्यूस्ड।
वो रिप्रोड्यूस तो करी करी है without interruption from one or a few original forms of life. मतलब चाहे आज की जिंदा बची हुई स्पीसीज हो या वो स्पीसीज जो मर गई हो, उन्होंने कम से कम एक बार तो रिप्रोडक्शन किया है, कम से कम एक बार। और जिन्होंने कम से कम एक बार रिप्रोडक्शन किया है तो उन्होंने डिसेंट बनाए अपने, डिसेंट मींस प्रोजेनीज। और अगर एक बार भी प्रोजेनीज बन गए हैं तो वो चेंज्ड है थोड़े से। तो इस पॉइंट का मतलब क्या है कि हर स्पीसीज, चाहे वो जिंदा हो या आज की डेट में विलुप्त हो चुकी हो, उसने डिसेंडेंट्स बनाए हैं, उसने प्रोजेनीज बनाए हैं विदाउट इंटरप्शन। यानी ऐसा नहीं है कि एक जनरेशन नहीं बनी नेक्स्ट बन गई, ऐसा कैसे हो सकता है, चाहे एक बार या अनेक बार। तो जो स्पीसीज है वो डाइवर्ज होती है from a common ancestor, are at first very similar but accumulate differences over great plans of time so that they may come to differ radially from one another. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब मैं बताता हूं। जैसे मानो कि ये है कॉमन एंसेस्टर, ठीक है, इस कॉमन एंसेस्टर से ये लाइन निकली और यहां डाइवर्सिफिकेशन हुआ, और डाइवर्सिफिकेशन होकर यहां स्पीसीज ए बन गई, यहां स्पीसीज बी आ गई, राइट। अब मेरी बात सुनो, डाइवर्सिफिकेशन किस पॉइंट पे हो रखा है? आप कहोगे कि सर ये इस पॉइंट के ऊपर डाइवर्सिफिकेशन हुआ। इट मींस कि जो मैंने पॉइंट बनाया है उसी पॉइंट से ये दोनों स्पीसीज सेपरेट हो गई हैं। परंतु अगर आप इन स्पीसीज को यहां पे और यहां पे कंपेयर करोगे तो ये अभी भी काफी सिमिलर है। यहां पे और यहां पे कंपेयर करोगे तो ये कम सिमिलर है, और यदि आप यहां पे और यहां पे आने के बाद कंपेयर करोगे तो ये अब बहुत ज्यादा डिसिमिलर है। मेरी बात समझ में आई कि जब दो अलग-अलग रास्तों पे चलना शुरू किया था तो जैसे ही अपने-अपने रास्ते पे आए तब सिमिलरिटी थी, लेकिन जब बहुत दूर पहुंच गए तो डिसिमिलर हो गए। स्टार्टिंग के अंदर दोनों स्पीसीज डाइवर्ज होते टाइम थोड़ी सी सिमिलर थी, पर बाद में रेडियली डिफरेंट, मतलब बहुत ज्यादा डिफरेंट हो गए। बस ये डिसेंडेंट विथ मॉडिफिकेशन हो गया। लेमार्किज्म के अंदर कॉमन एंसेस्ट्री जैसा कोई पॉइंट नहीं था, अगर आपको याद हो तो। लेमार्किज्म में सीधा हर स्पीसीज का separate creation, simple to complex होना और ये सब बातें थी, इसका किसी में भी कॉमन एंसेस्ट्री जैसा नहीं था। खैर, अब दूसरा पॉइंट आता है नेचुरल सिलेक्शन। कैसे लिखेंगे नेचुरल सिलेक्शन को, देखो।
if variations useful to any organic being ever occur, यानी अगर किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में यूजफुल वेरिएशन, अच्छे वेरिएशन कभी भी आते हैं, तो assuredly individual thus characterized will have the best chance of being preserved. मतलब अब इंडिविजुअल में बेस्ट चांस है प्रिजर्व होने का। प्रिजर्व होने का मतलब रिप्रोडक्शन करके जिंदा बचने का। In the struggle of life, जब वो अपनी स्ट्रगल करते हैं लाइफ में, and form the strong principle of inheritance, वो पक्का अपने करेक्टर्स आगे की जनरेशन के अंदर पास करते हैं। These will tend to produce offspring with similar characterize characters, यानी कि वो अब ऐसे ऑफ स्प्रिंग्स पैदा करेंगे जिनके पास भी अच्छे करेक्टर्स होते हैं। ये नेचुरल सिलेक्शन की बात है। In case of natural selection, this principle of preservation और the survival of the fittest I have called natural selection. तो डार्विन ने कहा कि मैं इस चीज को नेचुरल सिलेक्शन बोलता हूं। प्रिजर्वेशन का मतलब समझ गए ना, अगर पेरेंट्स है, वो पेरेंट्स के पास अपने करेक्टर है, अब पेरेंट्स तो पक्का कभी ना कभी मरेंगे ही मरेंगे ना, लेकिन अगर पेरेंट्स ने प्रोजेनी पैदा कर दिए तो अपने करेक्टर आगे पास कर दिए, अब खुद मर जाएंगे लेकिन जब तक उनके प्रोजेनी जिंदा रहेंगे तब तक वो करेक्टर नेचर में बने रहेंगे। अब उनके प्रोजेनी भी मरने से पहले वो करेक्टर आगे पास कर देते हैं, तो इस प्रकार वो करेक्टर नेचर में प्रिजर्व हो रहा है। ये नेचुरल सिलेक्शन हमको समझाना चाहता है। ये तो हो गए दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि डार्विन की थ्योरी के अंदर हैं। डिसेंट विथ मॉडिफिकेशन हो गया, नेचुरल सिलेक्शन हो गया। अब अपन थ्योरेटिकल और बातें करते हैं। डार्विन की जो थ्योरी है evolution की, उसमें पांच पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट। वो पांचों पॉइंट्स हैं वो क्या-क्या हैं, आपको ये पॉइंट्स है ना बार-बार देखने को मिल सकते हैं रिपीट होकर के, तो इनको ना समझ समझ के हर जगह ही लिखना है। जैसे देखिए पहला पॉइंट क्या है। पहला पॉइंट कहता है कि evolution का मतलब होता है ऑर्गेनिजम्स के कैरेक्टरिस्टिक ओवर टाइम चेंज होते हैं। evolution का मतलब है characteristic organisms change over time, समय के साथ ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर चेंज होता है, चेंज होते हैं, यही evolution है। मोस्ट साइंटिस्ट ने सून इस बात को एक्सेप्ट कर लिया, जो डार्विन ने कहा था उसको खुशी-खुशी एक्सेप्ट कर लिया कि भाई डार्विन कह रहे हैं तो सही कह रहे हैं। खैर, नेक्स्ट पॉइंट, कॉमन डिसेंट। अभी मैंने वो डिसेंडेंट विथ मॉडिफिकेशन की बात करी थी, वही वाली बात भी इनकी थ्योरी में है कि डिफरिंग रेडिकली फ्रॉम लेमार्क। ये बात लेमार्किज्म से डिफर करती है बहुत ज्यादा। Darwin was the first to argue that species had diverged from common ancestor and that species could be portrayed as one great family tree representing actual ancestry. मतलब कि डार्विन कहते हैं कि स्पीसीज अपने कॉमन एंसेस्टर से ऐसे डाइवर्ज होती हैं और इस कारण एक बड़ा सा फाइलोजेनेटिक ट्री बनाया जा सकता है जिसमें हम सभी स्पीसीज की एंसेस्ट्री को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये पॉइंट डार्विन की थ्योरी में है। ग्रेजुअलिज्म, धीरे धीरे चेंजेस एक्यूमुलेट होते हैं तब डाइवर्सिफिकेशन आता है। जैसे ये कॉमन एंसेस्टर है तो ऐसा नहीं है इसी कॉमन एंसेस्टर से दो स्पीसीज बन जाएगी, ये चीज गलत है। कॉमन एंसेस्टर से पहले कुछ समय तक चेंजेस आते रहेंगे, आते रहेंगे, आते रहेंगे, फिर जब वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं तब जाकर के सेपरेशन आता है, मतलब डाइवर्सिफिकेशन आता है। तो gradualism is Darwin's proposition that the differences between even radically different organism have evolved by small steps, छोटे-छोटे स्टेप्स में आए हैं थ्रू इंटरमीडिएट फॉर्म्स। इस लाइन के ऊपर जो भी पॉपुलेशंस रही है वो इंटरमीडिएट्स टाइप की है, इधर और इधर दोनों के इंटरमीडिएट्स टाइप की रही है, नॉट बाय लीप्स। ऐसे नहीं है कि आज जो है उनमें कई सालों तक कोई चेंज नहीं आया, फिर अचानक से बहुत सारे चेंज आ गए। दो थ्योरी पढ़ेंगे हम evolution की, तब आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ जाएगी। तीन पॉइंट हो गए। चौथा पॉइंट, पॉपुलेशन चेंज होती है। पॉपुलेशन चेंज कैसे होती है? Evolution occur by changes in the proportions of different variant kind of individuals within a population. इसका मतलब यह है कि पॉपुलेशन के अंदर ही कुछ ऑर्गेनिज्म है वो अलग होते हैं, कुछ अलग होते हैं, कुछ अलग होते हैं, कोई कैसा कोई कैसा है, वेरिएशंस आते हैं। ये बात अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं। Natural selection was Darwin's brilliant hypothesis. फिर लास्ट पॉइंट ये है कि नेचुरल सिलेक्शन होता है। तो ये पांच पॉइंट्स है कुल मिलाकर के डार्विन की थ्योरी के अंदर। अब एक और छोटी सी दिक्कत, डार्विन ने blending theory of inheritance prefer करी। ब्लेंडिंग का मतलब होता है मिक्सिंग ऑफ कैरेक्टर्स।
मिक्सिंग ऑफ करेक्टर्स। जैसे, जैसे आप जब कभी भी जेनेटिक्स पढ़ते होंगे तो जेनेटिक्स के अंदर आप एक कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इंडिपेंडेंट, सॉरी कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस का, जिसमें आप ये पढ़ते हैं कि कोई रेड फ्लावर का प्लांट है, रेड फ्लावर्ड प्लांट है, और उसका यदि हम व्हाइट फ्लावर्ड प्लांट के साथ क्रॉस कराएं तो इनके क्रॉस से पिंक फ्लावर के प्लांट्स बनने चाहिए। ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस का कॉन्सेप्ट है। डार्विन इसमें बिलीव करते थे, मतलब डार्विन को नहीं पता इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या होती है, डार्विन को बस ये पता था कि मिक्सचर, मिक्सिंग ऑफ करेक्टर्स होता है, पेरेंट्स के जो करेक्टर्स होंगे प्रोजेनी के अंदर उनके एवरेज करेक्टर्स होंगे, जो कि बात सही नहीं है। नेक्स्ट देखो, अर्नस्ट मायर नाम के एक बहुत अच्छे इंसान थे, उन्होंने डार्विन की थ्योरी को कुछ पॉइंट्स में चेंज किया। अभी मैंने आपको एक स्लाइड पहले 5 पॉइंट बताए हैं, उनमें से वापस से कुछ पॉइंट्स आपको मिलेंगे, और उनमें से कितने पॉइंट्स एग्जैक्टली फैक्ट हैं, मतलब एग्जैक्ट सही है, वो भी देखेंगे, और कुछ इंटरप्रिटेशंस हैं वो भी देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल पहला पॉइंट, पहला पॉइंट कहता है कि every species is fertile enough that if all offspring survived to reproduce the population would grow. होता क्या है, एक प्लांट है वो 1000 सीड बनाता है, पर 1000 सीड में से मुश्किल से 5-10 सीड ऐसे हैं जो रियल में वापस ट्री बन पाते हैं, बाकी कुछ जर्मिनेट नहीं करेंगे, कुछ जर्मिनेट करेंगे तो सीडलिंग स्टेज में ही डेथ हो जाएगी, कुछ थोड़े बड़े होने के बाद मर जाएंगे। अगर 1000 के 1000 सीड खुद जिंदा रहे और खुद रिप्रोड्यूस करें तो अगले टाइम सोचो आप, फिर उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद। तो ये पॉइंट अर्नस्ट मेयर ने क्या बोला इस पॉइंट में कि हर स्पीसीज इतनी फर्टाइल तो होती है कि वो इस, अ, स्पीसीज रिप्रोड्यूस करे, और यदि उसके हर प्रोजेनी को रिप्रोडक्शन का मौका मिले तो पॉपुलेशन की ग्रोथ बहुत ज्यादा होगी, और ये बात तो फैक्ट है। चलिए दूसरा पॉइंट देखो, वो भी फैक्ट है।
Despite periodic fluctuations populations remain रफली ऑफ द सेम साइज। इसका क्या मतलब है? देखो, नेचर के अंदर कई बार है ना ऐसे फ्लक्चुएशंस आ जाते हैं, कभी कोई बड़ी दुर्घटना हो जाती है, कोई नेचुरल कैटास्ट्रोफ आ जाता है, तो पॉपुलेशन अचानक से घट जाती है। अगर हम इनको छोड़ दें, मतलब इनकी बातें ना करें कैटास्ट्रोफ की या कोई नेचुरल डिजास्टर की, तो मोर और लेस पॉपुलेशन की साइज स्पीसीज की जो होती है वो लगभग सेम सेम सी रहती है ओवर टाइम। तो ये बात बिल्कुल सही बात है। तीसरा पॉइंट, और आप ये मान के चलें कि ये पॉइंट्स हैं वो डार्विन की ही थ्योरी के पॉइंट्स हैं जिनको अर्नस्ट मेयर ने समराइज किया है, तो ये डार्विन की ही पार्ट है। तीसरा पॉइंट कहता है कि रिसोर्सेज जैसे कि फूड है, स्पेस है, वो लिमिटेड है and are relatively stable over time, और लगभग हर समय उतने ही है। इसका मतलब क्या है पता है आपको? इसका मतलब ऐसे समझो कि जैसे अपन अपने दादाजी के टाइम की बात करते हैं, तो दादाजी के टाइम पर एक रुपए की बहुत कीमत होती थी, एक रुपया मतलब बहुत बड़ी बात होती थी। उसके बाद में और आगे का टाइम आया, एक रुपए की कीमत घटती गई घटती गई। आज एक रुपए की कीमत क्या है? कुछ भी नहीं है। तो हम ऐसे कहते थे कि भाई पहले के टाइम में पच्चीस हजार रुपए के अंदर शादी कर देते थे बढ़िया सी धूमधाम धूमधाम से, और आज जो है वो पच्चीस लाख रुपए लगते हैं। तो उस जमाने का पच्चीस हजार और आज का पच्चीस लाख बराबर है। अमाउंट बढ़ा है पर वैल्यू उतनी की उतनी है। उस समय जितनी वैल्यू एक रुपए की थी, आज उस समय उतनी वैल्यू हजार रुपए की है। कोई भी आप छोटी मोटी चीज खरीदते हो तो आपको पांच सौ रुपए हजार रुपए लगते हैं और आपको लगता है ठीक है सस्ती है। कहने का मतलब नेचर के अंदर रिसोर्सेज पहले भी लिमिटिंग थे, आज भी लिमिटिंग है। पहले दस लोगों के लिए लिमिटिंग थे, आज हजार लोगों के लिए लिमिटिंग है। तो मतलब पहले दस लोग हैं वो भी रिसोर्सेज को आराम से खा पाते थे, ज्यादा नहीं खा पाते थे, और आज हजार लोग हैं उनके लिए रिसोर्सेज अवेलेबल है पर वो लिमिटिंग में है, तो अवेलेबल तो है। इसलिए ये चीज भी ओवर टाइम ऑलमोस्ट सेम चलती है। Next, a struggle for survival ensues, मतलब एक स्ट्रगल चलती रहती है सर्वाइवल के लिए, जिंदा बचे रहने के लिए स्ट्रगल चलती रहती है। ये एक इन्फ्रेंस है, ये फैक्ट नहीं है। नेक्स्ट देखिए, Individual in a population vary significantly from one another. एक ही पॉपुलेशन के ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं, डिफर करते हैं सिग्निफिकेंटली। जैसे आप और आपका फ्रेंड है, आप और आपके पड़ोसी हैं, डिफरेंट होते हैं हम एक दूसरे से, फैक्ट है। Next point, much of this variation is heritable. Mayr ने कंक्लूड किया कि जो वेरिएशंस होते हैं वो ज्यादातर इनहेरिट होते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पड़ोस के अंदर कोई पंजाबी फैमिली रहती है, तो जो पंजाबी फैमिली के अगले प्रोजेनीज होंगे उनके अंदर उन्हीं के करेक्टर्स जाएंगे सारे के सारे। ऐसा नहीं है कि आप सब लोग मिक्स होके रह रहे हो तो सबके जो बच्चे हैं उनमें कॉमन कॉमन से करेक्टर्स आ गए, नहीं, वो अपने अपने फैमिली के अकॉर्डिंग, अपने अपने कल्चर के अकॉर्डिंग इनहेरिट करते हैं वेरिएशंस को। नेक्स्ट पॉइंट, ये बड़ा सा पॉइंट है बट बहुत सिंपल सा है, ज्यादा कुछ नहीं इसमें। इंडिविजुअल जो लेस सूटेड होते हैं एनवायरनमेंट के लिए are less likely to survive. जो इंडिविजुअल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अच्छे नहीं होते हैं वो कम सर्वाइव करते हैं। जो कम सर्वाइव करेंगे उनको रिप्रोडक्शन के चांस कम मिलेंगे, तो less likely to reproduce. Individuals more suited to the environment, जो ज्यादा सूटेड होते हैं वो मोर लाइकली टू सर्वाइव, वो जिंदा ज्यादा रहते हैं। जो ज्यादा जिंदा रहते हैं वो ज्यादा रिप्रोडक्शन करते हैं। जो रिप्रोडक्शन ज्यादा करेगा वो अपने ट्रेट्स, अपने करेक्टर्स को ज्यादा इनहेरिट करेगा to the future generation which produce the process of natural selection. ये फैक्ट बात है, सिंपल सी है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये हुआ अपना। फिर उसके बाद में this slowly affected process result in population changing to adapt their environment. ये जो स्लो स्लो चेंजेस आ रहे हैं ना हर जनरेशन के अंदर, धीरे धीरे ये चेंजेस उस पॉपुलेशन को अपना एनवायरमेंट अडप्ट करने के लिए फोर्स करते हैं, और अडप्टेशंस हो जाएंगी तो अल्टीमेटली दीज वेरिएशंस एक्यूमुलेट, इकट्ठा होंगे over time to form new species, नई स्पीसीज बन जाएगी। ये गारंटी वाली बात नहीं है कि हर बार ऐसा ही होगा, क्योंकि जो जिंदा नहीं बच पाएंगे वो कैसे नई स्पीसीज बनवाएंगे। या हर बार ऐसा नहीं होगा कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चेंजेस आएंगे तो जो ऑर्गेनिजम्स हैं एक डायरेक्शन में चेंज होते जाएंगे।
मैंने जब आपको लास्ट लेक्चर के अंदर पढ़ाया था ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, लास्ट जो पॉइंट मैंने आपको बताया था डार्विन की थ्योरी के अंदर, तो मैंने आपको उस समय क्या बोला था, natural selection is not the guarantee of origin of new species. Natural selection आपको बेटर कैंडिडेट सेलेक्ट करके दे सकती है, वो इस बात की गारंटी नहीं देती है कि ये कैंडिडेट्स फ्यूचर के अंदर भी बेटर ही होंगे। ऐसे समझो जैसे ये वही प्रोसेस है कि आ, कहीं पर कोई इंटरव्यू चल रहा है और कोई कैंडिडेट था, उसकी किस्मत अच्छी थी या उसको कहीं से पता चल गया कि इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, वही चीज वो पढ़ के गया, तो वो इंटरव्यू के अंदर बहुत अमेजिंग टाइप की परफॉर्मेंस दी उसने, तो सेलेक्टर्स ने उसको सेलेक्ट कर लिया कि भाई ये कैंडिडेट बाकी लोगों से अभी के लिए फिट है, जो हमने इंटरव्यू लिया उसके आधार पे। अब क्या पता बाद में पता चले उसको तो कुछ नहीं आता है, तो वो वही वाली बात है, इसलिए ये इन्फ्रेंस है। तो इतनी बात हो गई अपने पास में। अब अपन बात करते हैं एविडेंसेस ऑफ डार्विनिज्म। ऐसे कौन से एविडेंसेस हैं जो डार्विनिज्म को सपोर्ट करते हैं? पहली बात आप ये याद रखें कि डार्विन कहना क्या चाहते थे। डार्विन ये कहना चाहते थे कि variations are already present in population. Darwin के अकॉर्डिंग वेरिएशंस पहले से ही पॉपुलेशन के अंदर है, वो बाद में नहीं आए हैं, पहले से ही पॉपुलेशन के अंदर वेरिएशन होते हैं। लेमार्क कहते हैं कि पहले सब एक जैसे होते हैं। जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि लेमार्क क्या बोल रहे थे, लेमार्क ये कह रहे हैं कि सबसे पहले जितने भी जिराफ थे वो सारे के सारे जिराफ में शॉर्ट नेक थी, ठीक है। अब उसके बाद में एनवायरमेंट चेंज हुआ, एनवायरमेंट चेंज हुआ, स्ट्रेच करने की जरूरत पड़ी नेक को, तो इसमें से few could stretch the neck.
कुछ हैं वो अपनी नेक को स्ट्रेच कर पाए, और जो अपनी नेक को स्ट्रेच कर पाए वही रिमेन्ड सर्वाइव, उन्होंने ही वही सर्वाइव हुए फिर। जबकि डार्विनिज्म क्या कहता है, इसी पॉइंट के ऊपर डार्विनिज्म ये कहता है कि दो टाइप के जिराफ थे, two types of giraffe already there in the population, long neck, short neck, long neck, short neck. फिर क्या हुआ, पहले जमीन पे घास होती थी तो शॉर्ट नेक के जिराफ है उनकी गर्दन आसानी से जमीन पे पहुंच जाती थी, वो घास खा लेते थे, खुश रहते थे, तो उनका नंबर ज्यादा था। फिर हो सकता है एनवायरमेंट चेंज हुआ और एनवायरमेंट के चेंज होने के कारण जमीन से फूड है वो गायब हो गया। अब छोटे वाले जिराफों को बेचारों को फूड नहीं मिलता था, ट्री के ऊपर फूड था तो वो लंबी नेक वाले आसानी से खा लेते थे। तो नेचर है अब उनको फेवर कर रही है, ये डार्विन कहते हैं। तो आप ये सोचना कि जो डार्विन का कॉन्सेप्ट है वो ये कहता है कि एक पॉपुलेशन में पहले से ही अलग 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 टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिसको नेचर अभी मौका दे रही है वो ज्यादा होंगे, जिनको मौका नहीं मिल रहा वो कम होंगे बस। तो इनके ऊपर एक बढ़िया सा एग्जाम्पल है इंडस्ट्रियल मेलानिज्म का। देखो ये जो एग्जाम्पल्स मैं अभी बताने वाला हूं ये बच्चों वाली बातें हैं। टेंथ क्लास का बच्चा है उसको एकदम स्टोरी टेलिंग टाइप से बताते हैं तो मजा आता है। आप लोग ये एग्जाम्पल्स पढ़ चुके हैं अच्छे से, तो मैं आपको फटाफट तरीके से बता देता हूं ये। पहले तो आप ये देखो, हालांकि आपको हो सकता है बहुत अच्छे से ना दिखाई दे ये, ये एक लाइकेन है जो किसी प्लांट के तने पे, स्टेम के ऊपर ग्रो कर रही है, और ये लाइकेन से रिलेटेड हमारा एग्जाम्पल है। तो it is the lichen growing on the stem. अब बात करते हैं अपन इंडस्ट्रियल मेलानिज्म का। इंडस्ट्रियल का मतलब इंडस्ट्री और मेलानिज्म का मतलब मेलानिन पिगमेंट। होता क्या है, ये बात है इंग्लैंड की। इंग्लैंड इंग्लैंड के अंदर 1820 से लेकर के 1840 तक इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन।
Industrial revolution. Industrial revolution क्या होता है मैं बताता हूं आपको। बहुत सारी इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश हो गई, वो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है। अब इंडस्ट्री जितनी ज्यादा स्टैब्लिश होगी उतना ज्यादा पॉल्यूशन होगा नेचर में, और आपको पता है कि लाइकेन है वो पॉल्यूशन को लेकर के जो है वो सेंसिटिव होती है, मर जाती है। तो हुआ क्या, before 1820, before 1820 environment was free of pollutants. Environment है वो पॉल्यूटेंट से फ्री था, फ्रेश एनवायरनमेंट था। इस जमाने में इंग्लैंड के अंदर जो फिग ट्रीज है, फिग ट्रीज, इनके ऊपर लाइकेन ग्रो करती है, ग्रे कलर की लाइकेन जो पिक्चर में दिख रही है आपको, ग्रे लाइकेन ग्रो करती है। ठीक है जी, लाइकेन ग्रो कर रही है। अब यहां पर दो टाइप, एक इंसेक्ट स्पीसीज है जिसको बोलते हैं बिस्टन बैटुलेरिया। इसी का ये तो हो गया उसका जूलॉजिकल नेम, इसका नाम है peppered moth, peppered moth, Biston betularia, peppered moth. अब क्या होता है, अब ये होता है कि इस एक ही स्पीसीज के दो टाइप के मेंबर्स होते हैं। एक टाइप के मेंबर्स होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं, ब्लैक फॉर्म्स, और एक टाइप के मेंबर्स होते हैं वो होते हैं ग्रे फॉर्म्स। ब्लैक फॉर्म्स को बोलते हैं कार्बोनिफेरा और ग्रे फॉर्म्स को बोलते हैं टिपिका, टिपिका फॉर्म। अब ये जो ग्रे कलर की लाइकेन है, वो ग्रे कलर की लाइकेन के ऊपर ग्रे कलर के इंसेक्ट बैठेंगे तो वो छिप जाएंगे, दिखेंगे नहीं प्रीडेटर को, और ब्लैक कलर के बैठेंगे तो वो ब्लैक कलर के आसानी से दिखेंगे, राइट। इसलिए जब कभी भी प्रीडेटर अटैक करने के लिए आता था तो ये ब्लैक वाले फॉर्म है वो इजीली विजिबल है।
इजीली विजिबल, आसानी से वो दिख जाती थी, आसानी से दिख जाती थी तो इसको खा जाते थे, तो इनका नंबर कम हो गया। <clears throat> और ग्रे फॉर्म है वो आसानी से दिखती नहीं थी तो इसको नहीं खा पाते थे, इसका नंबर बढ़ गया था। 1820 से पहले ग्रे कलर वाले इंसेक्ट बहुत ज्यादा हो गए थे। अब आया 1820 में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के अंदर क्या हुआ, बहुत सारी जब इंडस्ट्रीज फैल गई तो इंडस्ट्रीज के इस्टेब्लिश होने के बाद पॉल्यूशन हुआ। पॉल्यूशन हुआ तो lichens are very sensitive to air pollution, और अब ये लाइकेन्स जो है वो खत्म हो गए। लाइकेन खत्म होते ही जो स्टेम है वो एक्सपोज हुआ, स्टेम एक्सपोज हुआ और पॉल्यूटेंट्स हैं वो पॉल्यूटेंट्स हैं वो पूरे स्टेम के ऊपर जमा हो गए, तो पॉल्यूटेंट्स के कारण स्टेम ब्लैक कलर का हो गया। जैसे आपने देखा होगा बड़े शहरों के अंदर रोड के साइड में जो मकान होते हैं या रोड के साइड की जो बिल्डिंग्स होती हैं, उनकी बिल्डिंग्स की दीवारें काली हो जाती है, धुआं चिपकता रहता है। इन स्टेम्स के ऊपर ब्लैक कलर का कार्बन चिपक गया तो अब ब्लैक बैकग्राउंड बन गया। पहले लाइकेन होती थी तो ग्रे कलर का बैकग्राउंड था, अब धुआं है तो ब्लैक कलर का है। एक तो ग्रे कलर वाले इंसेक्ट है उनका नंबर ज्यादा हो रखा था, और दूसरा अब बैकग्राउंड है वो ब्लैक हो गया तो ग्रे कलर वाले आसानी से दिखते हैं। जैसे आपको यहां पर समझ में आ रहा होगा कि कौन ज्यादा इजीली विजिबल है। अब जो अटैक हो रहा है वो किसके ऊपर होगा, ग्रे फॉर्म के ऊपर होगा। तो ये है इंडस्ट्रियल मेलानिज्म का एग्जाम्पल। मैं आपको समराइज कर देता हूं। बिफोर 1820 तो पहले लिख दिया, आफ्टर 1820 क्या हुआ, पॉल्यूशन इंक्रीज हुआ। पॉल्यूशन इंक्रीज होने के कारण ग्रे लाइकेन की डेथ हुई, ग्रे लाइकेन डेथ। उसके बाद में carbon soot deposited on fig tree, fig tree के ऊपर कार्बन है वो चिपक गया। कार्बन के चिपकने के कारण जो फिग ट्री है उस फिग ट्री के ऊपर ब्लैक बैकग्राउंड बन गया, तो जो कार्बोनिफेरा फॉर्म है वो नॉट विजिबल, वो दिखती नहीं थी, और जो टिपिका फॉर्म है वो इजीली विजिबल।
इजीली विजिबल। और उसके बाद टिपिका फॉर्म जो है उनका नंबर कम हो गया, number reduced by predator attack. Predator का अटैक हुआ और अटैक होकर के इनका नंबर कम हो गया। तो जिस समय नेचर में पॉल्यूशन नहीं था तब एक अलग एनवायरनमेंट था, उसमें ग्रे कलर वाले थे, उनको मौका मिल रहा था जिंदा रहने का, वो बेटर थे। दूसरे एनवायरनमेंट में कोई दूसरा बेटर है, वो जिंदा रह रहा है यहां पे। So this is the example of Darwinism known as industrial melanism. अब antibiotic resistance appearance among bacteria, ये अपन क्या है देखते हैं। इसके अंदर एक एक्सपेरिमेंट करना है हमको, और उस एक्सपेरिमेंट का नाम है लेडरबर्ग रेप्लिका प्लेट मेथड या एक्सपेरिमेंट। क्या करना है, बड़ा सिंपल है। एक हमको मास्टर प्लेट लेनी है, पेट्री डिश है ये मास्टर प्लेट। इसके ऊपर यहां पे हम बैक्टीरियल कॉलोनी ग्रो करेंगे, colony A, bacterial colony B, यहां पर बैक्टीरियल कॉलोनी सी, यहां पर बैक्टीरियल कॉलोनी डी। मान लीजिए ये चार हमने कॉलोनी बनाई। अब हम इसका रेप्लिका बनाएंगे, रेप्लिका। तो रेप्लिका बनाएंगे तो हमने दो प्लेट इसकी बनाई जिसके ऊपर एकदम सेम टू सेम जगह पर सेम कॉलोनी आ गई। रेप्लिका कैसे बनाते हैं पता है? जो मास्टर प्लेट होती है उसके ऊपर एक पतली सी फिल्म लगाते हैं, तो जहां पर जो कॉलोनी होती है वही कॉलोनी वहीं पर आ जाती है। कहने का मतलब हुआ आपका कि जीरोक्स कॉपी करनी है इसकी, और क्या, इसकी जीरोक्स कॉपी करेंगे, ठीक है जी। अब हमें यह करना है, इनमें से जो एक प्लेट है उसको एक एंटीबायोटिक से ट्रीट करना है, दूसरी प्लेट को दूसरी एंटीबायोटिक से ट्रीट करना है। तो अपन कोई भी एक बार समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से हाइपोथेटिकली दो एंटीबायोटिक यूज करेंगे। ये ए है कॉलोनी, ये बी है, ये कॉलोनी है वो सी है, और ये कॉलोनी है वो डी है। उसी प्रकार ये ए कॉलोनी है, ये बी कॉलोनी है, ये सी कॉलोनी है।
ये डी कॉलोनी है। तो ये चार कॉलोनी हो गई। अब अपन एक काम करते हैं, जो पहली पेट्री डिश है उस पे लेट सपोज स्ट्रेप्टोमाइसिन डालते हैं और दूसरी के ऊपर लेट सपोज टेट्रासाइक्लिन डाल देते हैं, टेट्रासाइक्लिन। ये दो पेट्री डिश है अलग अलग, तो इनके ऊपर अलग अलग हमने लगा दी एंटीबायोटिक। ये आ गया इनके ऊपर एंटीबायोटिक का प्रेशर। जैसे होता ना कि नेचर में कोई नेचुरल प्रॉब्लम आती है, नेचुरल फोर्स, नेचर का प्रेशर काम करता है। सॉरी, तो ये है नेचर का प्रेशर, हमने लगाया वो प्रेशर। हमको ये पता चला कि स्ट्रेप्टोमाइसिन डालने से इस कॉलोनी के बैक्टीरिया की डेथ हो गई, मान लो इसकी भी डेथ हो गई। इसका मतलब इसका मतलब ये हुआ कि स्ट्रेप्टोमाइसिन प्रेशर में colony A and colony D के बैक्टीरिया फिट नहीं थे। Colony B and colony C are surviving because they are already having the gene for resistance against the streptomycin. उनके पास में पहले से जीन है, ऐसा तो नहीं है कि फटाफट उन्होंने जीन बना लिया, वो तो होता नहीं है। ऐसे अपनी मर्जी से करेक्टर आता है, वो तो लेमार्किज्म में होता है, यहां नहीं होता है। अब दूसरी कॉलोनी को देखो, दूसरी प्लेट को देखो, टेट्रासाइक्लिन वाली को, पता चला कि टेट्रासाइक्लिन डालने से बी एंड सी है उसकी डेथ हो गई। इट मींस कि बी एंड सी के पास में टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन नहीं था और इनके पास में था। ये डार्विनिज्म का भी एग्जाम्पल, और ये हमें एक चीज और समझाता है। क्या समझाता है हमको, देखो ये एक्सपेरिमेंट हमको समझा रहा है कि जब सिचुएशन चेंज होती है तो फिट कैंडिडेट चेंज हो जाते हैं। पहले सिचुएशन क्या है? पहले सिचुएशन है कि भाई स्ट्रेप्टोमाइसिन की प्रेजेंस में कौन बेटर है, और दूसरी सिचुएशन है कि टेट्रासाइक्लिन की प्रेजेंस में कौन बेटर है। इंडिविजुअल वैसे ही हैं, बैक्टीरिया वैसे ही वाले हैं, क्योंकि ये रेप्लिका है ना एक दूसरे की, पर अलग अलग केस में अलग अलग इंडिविजुअल बेटर है। So natural selection always occurs on the given condition. जिस कंडीशन की बात हो रही है उसके अकॉर्डिंग सिलेक्शन होगा। टेट्रासाइक्लिन में सिलेक्शन अलग है और स्ट्रेप्टोमाइसिन में अलग है। तो ये लेमार्क सॉरी डार्विनिज्म का एग्जांपल है। नेक्स्ट देखो, डीडीटी रेजिस्टेंट इंसेक्ट्स।
पहले के जमाने में बारिश के मौसम में जब मच्छरों की संख्या बढ़ जाती थी तो म्युनिसिपैलिटी के जो डिपार्टमेंट के लोग हैं वो आते थे और डीडीटी का छिड़काव करते थे। डीडीटी के छिड़काव से मच्छरों की संख्या कम हो जाती थी। पहले हमको लगता था कि गायब हो गए मच्छर, मर गए सारे के सारे, बढ़िया है। पर नेक्स्ट ईयर क्या होता था, मच्छरों की संख्या वापस उतनी ही बढ़िया तरीके से बढ़ जाती थी। डीडीटी का फिर छिड़काव होता था, फिर से मच्छरों की संख्या कम हो जाती थी, फिर हमको लगता था सही है ये। नेक्स्ट ईयर वापस संख्या बढ़ जाती थी। ये चलता रहता है। अब इस पूरी प्रक्रिया में हम क्या कर रहे हैं वो देखो। इस पूरी प्रक्रिया में जो पहली पॉपुलेशन है, फर्स्ट पॉपुलेशन ये वाली, इस पॉपुलेशन में कुछ इंसेक्ट ऐसे हैं जिनके पास डीडीटी रेजिस्टेंट जीन है पहले से। हमने डीडीटी डाला तो जिनके पास डीडीटी रेजिस्टेंट जीन है वो बच गए, और थोड़े वो भी बच गए जिन पे डीडीटी का असर थोड़ा कम हुआ या उन पे डीडीटी नहीं गिरा। अगले टाइम पर जिनमें डीडीटी रेजिस्टेंट जीन था उनका नंबर एक्चुअली ज्यादा है। हमने फिर डीडीटी डाला तो अब जो डीडीटी रेजिस्टेंट थे वो तो सारे बच गए और बाकी सारे खत्म हो गए। ऐसे करते करते हर बार हम क्या कर रहे हैं, हम जानबूझ के डीडीटी सेंसिटिव इंसेक्ट्स को एलिमिनेट कर रहे हैं और हम जानबूझ के डीडीटी रेजिस्टेंट इंसेक्ट्स को मौका दे रहे हैं कि तुम जिंदा बचो और हमको प्रॉब्लम करो। ये पॉपुलेशन डीडीटी रेजिस्टेंट है। आखिर क्यों? क्योंकि हमने जानबूझ के क्या किया है, इनको मौका दिया है जिंदा बचने का, और जो डीडीटी रेजिस्ट सेंसिटिव थे उनको एलिमिनेट करवा दिया। अब ये हमको मलेरिया भी फैलाएंगे, हमें और बीमारियां भी फैलाएंगे और हम इनका कुछ नहीं कर पाएंगे। तो ये है नेचुरल सिलेक्शन का एक छोटा सा एग्जाम्पल जो कम टाइम में ऑपरेट होता है। ये डार्विनिज्म का हो गया। फिर बात आती है आर्टिफिशियल सिलेक्शन की। आर्टिफिशियल सिलेक्शन में मैं कुछ नहीं लिखाऊंगा, एक पॉइंट पहले से लिखा हुआ था। आर्टिफिशियल सिलेक्शन का मतलब यह है कि जब ह्यूमन बीइंग अपनी मर्जी से डोमेस्टिक प्लांट्स एंड एनिमल्स में चेंजेस ला सकता है तो नेचर तो बहुत बड़ा फोर्स है, वो तो जरूर से अपनी धीरे धीरे करके बेटर कैंडिडेट्स को ला सकता है, तो चेंजेस तो नेचुरल सिलेक्शन लाएगा ही लाएगा। So artificial selection is also an example of Darwinism. Next point, mimicry and protective coloration.
कोई प्रीडेटर आया और जो प्रे है उसने मिमिक्री करी, बच गया। कोई प्रीडेटर आया और प्रे है उसका कलर बैकग्राउंड से मैच कर रहा था, भगवान की दया से वो बच गया। तो क्या ये मिमिक्री और कलरेशन प्रीडेटर के आते ही तुरंत डेवलप हो गए हैं? नहीं, वो पहले से है। जैसे टिपिका एंड कार्बोनिफेरा वाली बात करी अपन ने, वो ग्रे कलर या वो ब्लैक कलर इंसेक्ट ने डेवलप नहीं किया है, वो ऑलरेडी था उसके पास में। तो जितनी भी मिमिक्री होती है, जितने भी कलरेशन होते हैं, प्रोटेक्टिव कलरेशन, वो सारे डार्विनिज्म के एग्जाम्पल हैं और वो ग्रेजुअली डेवलप होते हैं, वो इंस्टेंट डेवलपमेंट का एग्जाम्पल नहीं है। तो ये है अपने पास में एक और एग्जाम्पल। उसके बाद में correlation between position of nectaries in flower and length of proboscis of pollinating insect. पहले तो ये देखो प्रोबोसिस क्या होती है। एक बटरफ्लाई है, उस बटरफ्लाई के पास में आपको पता है ना एक ऐसे लंबी सी टंग जैसी स्ट्रक्चर होती है, इसको बोलते हैं प्रोबोसिस। इसकी लेंथ और नेक्ट्रीज फ्लावर में कहां है उसमें कोरिलेशन है। जैसे कोई फ्लावर है, छोटा सा फ्लावर है, ओपन फ्लावर, और इस फ्लावर के अंदर यहां पर नेक्ट्रीज है, इस जगह पे ये नेक्ट्रीज है सपोज, और एक फ्लावर ऐसा है, ऐसा ट्यूबुलर, और इसमें यहां पे नेक्ट्रीज है सपोज। तो एक तो इजीली यहां तक पहुंचना और एक यहां तक पहुंचना, तो इस ऑर्गन के लेंथ के अंदर डिफरेंस आएगा। सो ये नेचुरल सिलेक्शन का रिजल्ट है कि उन प्लांट्स को वही पॉलिनेट कर पाएगा जिनकी नेक्ट्रीज काफी डीप है, तो उनको इंसेक्ट जो पॉलिनेट करेंगे उनकी प्रोबोसिस बहुत लंबी होनी चाहिए। ये हुआ हमारे पास में डार्विनिज्म के एग्जाम्पल। बाकी अगर डार्विनिज्म सच में सही चीज है तो फिर सब कुछ डार्विनिज्म का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। इतना हमको इसमें करना है। Thank you so much. अब आप लोग अगर कोई डाउट है आपको टॉपिक से रिलेटेड, आप व्हाट्सअप करिएगा मुझे, बाकी आप ठीक है शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.